Hello everyone, welcome to my channel. You're watching English study with Shweta Chauhan. Hey everyone, आज की इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं टेन Advance English words जो हमारी Vocabulary को एक्सपेंड और इम्प्रूव करेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। हमारा पहला Word है ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है आत्मकथा, खुद के द्वारा लिखी गई एक आदमी की कहानी, story of a man written by himself. ठीक है, अगर कोई आदमी अपनी ही कहानी, अपने जीवन की कहानी खुद लिखता है तो वो उसकी ऑटोबायोग्राफी होती है, यानी आत्मकथा होती है। अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। उनकी आत्मकथा 1850 में प्रकाशित हुई थी। ओके, ये सेंटेंस है पास्ट में। ओके, उनकी आत्मकथा हो जाएगी his autobiography. His autobiography was published in 1850। प्रकाशित होना को हम पब्लिश कहते हैं। His autobiography was published in 1850। उनकी आत्मकथा कुछ साल पहले प्रकाशित हुई थी। His autobiography was published a few years ago. A few years ago यानी कुछ साल पहले। हमारा सेकंड Word है अग्रेसर। इसको हिंदी में हम आक्रमणकारी कहते हैं। ठीक है, आक्रमणकारी यानी जो आक्रमण करते हैं। अ पर्सन हु अटैक्स और फाइट फर्स्ट। ठीक है, ऐसे लोग, ऐसा व्यक्ति जो पहले हमला करे या फिर पहले लड़ाई करना शुरू करे, उनको हम अग्रेसर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमें हर हमलावर का या फिर आक्रमणकारी का डटकर मुकाबला करना चाहिए। We must face down every aggressor. Face down का मतलब है मुकाबला करना। ठीक है, हमें हर हमलावर का डटकर मुकाबला करना चाहिए। We must face down every aggressor. Second example, हमलावर सैनिकों को क्षेत्र से बाहर निकाला जा रहा था। हमलावर सैनिक यानी जिन्होंने पहले हमला किया था। The aggressor troops were being pulled out of the area. हम सैनिकों को सोल्जर्स भी कहते हैं और ट्रूप्स भी। Okay, the aggressor troops were being pulled out of the area. बाहर निकाला जाना यानी पुल्ड आउट। हमारा नेक्स्ट Word है अमेचर। इसका अर्थ होता है शौकिया। A person who pursue art or sport as a hobby or engaging or engaged in without payment, uh, basically non-professional.
तो शौकिया वो लोग होते हैं जो किसी कला को, कोई स्पोर्ट को एक आदत के तौर पर करते हैं, ठीक है। वो वो काम करते हैं जो उन्हें बहुत अच्छी लगती है, उनकी आदत होती है, और ऐसे कामों के लिए वो पैसे भी नहीं लेते हैं, पेमेंट भी नहीं लेते हैं और प्रोफेशन भी नहीं कर बनाते हैं उस चीज़ को, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी को मेकअप करना पसंद है, किसी को गाना पसंद है, लेकिन वो सिर्फ शौक के तौर पर गाते हैं, उसे अपना करियर नहीं बनाना चाहते, वो होता है अमेचर यानी शौकिया। Examples, Even though I am an amateur singer, I hope to make a career out of it one day. भले ही मैं एक शौकिया गायक हूँ यानी अमेच्योर सिंगर, लेकिन मुझे उम्मीद है कि एक दिन मैं इससे अपना करियर बनाऊंगा, ठीक है। तो बेसिकली मैं अभी एक शौकिया गायक हूँ, जो गाना गाती हूँ वो एक शौक के रूप में गाती हूँ, अभी वो मेरा प्रोफेशन नहीं है, मेरा करियर नहीं है, but I hope to make a career out of it one day. Next example, she is considered an amateur makeup artist because she doesn't get paid. उन्हें एक शौकिया मेकअप आर्टिस्ट माना जाता है, मतलब जो वो मेकअप करती हैं वो सिर्फ एक शौक के रूप में, एक आदत के रूप में करती हैं। Because she doesn't get paid, क्योंकि उन्हें भुगतान नहीं मिलता है, क्योंकि उन्हें पेमेंट नहीं मिलती है, इसीलिए वो उनको एक शौकिया मेकअप आर्टिस्ट माना जाता है। Next word we have is bibliophile. Bibliophile का मतलब होता है पुस्तक प्रेमी। तो ये नाम से काफ़ी क्लियर है कि कोई भी जिसे पुस्तक पढ़ना पसंद हो, someone who is a great lover of books, ठीक है, जिसे किताबें पढ़ना बहुत पसंद हो, जो किताबियों का प्रेमी हो, उन्हें हम बिब्लियोफाइल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, राम एक पुस्तक प्रेमी है। राम इज़ अ बिब्लियोफाइल, जो हर दिन कम से कम चार किताबें पढ़ता है। Who reads at least four books every day. मतलब जो राम है वो इतना बड़ा पुस्तक प्रेमी है कि दिन में कम से कम चार किताबें तो पढ़ता ही है। Ram is a bibliophile who reads at least four books every day. मेरे पिता एक पुस्तक प्रेमी हैं, ठीक है। My father is a bibliophile, जो आसानी से किताबों की दुकान में घंटों बिता सकते हैं। Who can easily spend hours in a book store, जो कि बुक स्टोर में कई घंटे आसानी से बिता सकते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बिलिंगुअल। इसका मतलब होता है दुभाषीय। A person fluent in two languages. अगर एक व्यक्ति दो भाषाओं में फ्लुएंट है, बहुत अच्छे से बोल सकता है, एक व्यक्ति जिसको दो भाषाओं का बहुत अच्छा ज्ञान है, उसे हम बिलिंगुअल कहते हैं, यानी दुभाषीय। समझते हैं इसे कुछ एग्जाम्पल से। वह अंग्रेज़ी और जापानी में द्विभाषी है, यानी वह अंग्रेज़ी और जापानी दोनों ही फ्लुएंटली बोल सकता है। He is bilingual in English and Japanese.
वह एक द्विभाषी परिवार में बड़ी हुई है। She grew up in a bilingual family. Bilingual family यानी जहाँ हर कोई मेंबर दो भाषा बोलता है, ठीक है। She grew up in a bilingual family. हमारा नेक्स्ट Word है कंटेम्प्ररी। इसका अर्थ होता है समकालीन, यानी एक ही काल की कोई चीज़ें, वस्तुएं या एक ही काल के लोग, उन्हें हम कंटेम्प्ररी कहते हैं। A person or thing living or existing at the same time as another, ठीक है। कोई भी व्यक्ति या कोई भी वस्तु जो एक ही टाइम से लिविंग में हो, एग्जिस्टिंग में हो, उसे हम कंटेम्प्ररी कहते हैं। इस Word को समझते हैं हम कुछ एग्जाम्पल से। जॉन मेरा समकालीन है। John is a contemporary of mine. इसका मतलब है कि जॉन और मैं एक ही एज के हैं, सेम एज के हैं। हमारा जो आयु है, हमारी जो एज है, वो एक ही पीरियड की है, ठीक है। इसीलिए वो मेरे ही टाइम का है। He is a contemporary of mine. Next example, वह अपने समकालीनों से अलग है, मतलब जो भी उसकी एज के लोग हैं वो उनसे सब में अलग है। She is different from her contemporaries. Next is deteriorate. Deteriorate का अर्थ होता है बिगड़ जाना। कोई चीज़ जो ख़राब हो जाए, बिगड़ जाए, उसे हम इंग्लिश में डिटीरियोरेट कहते हैं। बिकम प्रोग्रेसिवली वर्स और to become bad to worse, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज़ जो धीरे धीरे करके बिगड़ जाती है या फिर बुरी से और बदतर हो जाती है, उसे हम डिटीरियोरेट कहते हैं। ओके, बैड टू वर्स। हम देख सकते थे कि उनका स्वास्थ्य सप्ताह दर सप्ताह बिगड़ता गया, ठीक है। तो जो उनकी हेल्थ है वो प्रोग्रेसिवली वर्स होती गई, ठीक है, धीरे धीरे करके बिगड़ती ही गई। We could see his health deteriorate week by week. तो इस तरह हम डिटीरियोरेट का यूज़ करते हैं। ओके, हमारा नेक्स्ट Word है इगोटिस्ट। इसका अर्थ होता है अहमवादी। A person who is excessively conceited or absorbed in themselves, or we can also call them self-seeker. ठीक है, ऐसे लोग जो खुद में अभिमानी होते हैं, जो सिर्फ अपने आप में ही लीन होते हैं, खुद से पहले किसी और की नहीं सोचते हैं, ठीक है, सेल्फ सीकर होते हैं, उन्हें हम अहमवादी कहते हैं। Okay, egotist. For example, my brother is very egotist and thinks he is the best baseball player. मेरा जो भाई है वो बहुत अहमवादी है, he is very egotist, और सोचता है कि वह सबसे अच्छा बेसबॉल खिलाड़ी है, ठीक है, उसे खुद के ऊपर अभिमान है। Okay, he is very egotist.
Next word is pandemic. Pandemic का अर्थ होता है महामारी। Outbreak of infectious diseases that occurs over a country or world. एक ऐसी बीमारी का स्प्रेड या फैलाव जो इन्फेक्शन से होती है और जो पूरे दुनिया में, पूरे देशों में फैल जाए, उसे हम पेंडेमिक यानी महामारी कहते हैं। For example, corona is deadly pandemic. Corona virus जो है वो एक बहुत ही भयानक महामारी है, ठीक है। Corona is a deadly pandemic. Novice. Novice का अर्थ होता है नौसिखिया, ठीक है। नौसिखिया यानी जो नए सीखने वाले लोग होते हैं हम उन्हें नॉविस, नौसिखिया कहते हैं। A person new to and inexperienced in a job और सिचुएशन। ऐसा व्यक्ति जो किसी जॉब में, किसी फील्ड में नया हो और उसे अनुभव ना हो, ठीक है, जो नया नया सीख रहा हो वो नौसिखिया होता है और उसे हम इंग्लिश में नॉविस कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं स्कीइंग में एक पूर्ण नौसिखिया हूँ। I am a complete novice at skiing. Okay, मुझे स्कीइंग बिल्कुल नहीं आती है। I am completely a novice. वह एक रिपोर्टर के रूप में एक पूर्ण नौसिखिया है। She is a complete novice as a reporter. ठीक है, वो रिपोर्टर के रूप में एकदम नौसिखिया है, नया नया सीख रही है। She is a complete novice as a reporter.
Well, this is the end of the video. If you like, then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this.